इधर राष्ट्रीय जनता दल के एक विधायक nitish kumar को गांजे का सेवन करने वाला बता रहे हैं, तो दूसरी तरफ राष्ट्रीय जनता दल के किसी अन्य विधायक के होटल पर छापेमारी होती है और वहां से शराब की कई सारी बोतलें बरामद की जाती है, लेकिन वह सारी शराब की बोतलें खाली रहती हैं। पुलिस की तरफ से राष्ट्रीय जनता दल के विधायक के होटल पर अचानक से छापेमारी की गई और बताया जा रहा है कि छापेमारी के वक्त होटल के अंदर अफरा तफरी जैसा माहौल था और फिर जब पुलिस होटल के स्टोर रूम में पहुंची तो वहां तलाशी के दौरान अंग्रेजी और देसी शराब की कई सारी बोतलें मिली, लेकिन सारी बोतलें खाली थी। अब एक बात तो साफ हो चुका है कि सरकार शराबबंदी को लेकर फिलहाल अपना कदम पीछे खींचने वाली नहीं है और विपक्षी दलों के विधायक जब शराब को लेकर सवाल उठाते हैं तो सत्ता पक्ष की तरफ से कहा जाता है कि वह लोग सरकार की तरफ से जो टोल फ्री नंबर जारी हुआ है उस पर फोन करके इसकी जानकारी क्यों नहीं देते हैं, और फिर किसी राष्ट्रीय जनता दल के विधायक के होटल में शराब की बोतल भी पाई जाती है। मतलब कि विपक्ष के विधायक अगर खुद इस प्रकार के कार्यों में संलिप्त होते हुए पाए जाएंगे तो जाहिर सी बात है कि सरकार का पक्ष मजबूत होगा और विपक्ष को अपने आप बैकफुट पर आना होगा और शायद सत्ता पक्ष की तरफ से यही कोशिश भी है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। मुख्यमंत्री nitish kumar शराब पर समझौता नहीं करेंगे, यह बात तो उसी समय तय हो गया जब मुख्यमंत्री ने यह कहा कि अगर शराबबंदी को लेकर सवाल उठाएंगे तो आपके ऊपर भी जांच बैठ सकती है। और उसके बाद से जब छापेमारी को लेकर सवाल उठाया गया तब भी मुख्यमंत्री ने इसकी जिम्मेदारी खुद लेते हुए कह दिया कि यह सब कुछ हमारे कहने पर हो रहा है और यह सब कुछ होता रहेगा। पटना के होटल में लगातार छापेमारी के बाद अब रोहतास के एक होटल में छापेमारी की गई है। सबसे खास बात है कि होटल राजनीति से ही जुड़े राष्ट्रीय जनता दल के विधायक fateh bahadur singh की है। राष्ट्रीय जनता दल के विधायक fateh bahadur singh के बुद्ध विहार होटल पर रविवार को पुलिस ने अचानक से छापेमारी कर दी और जब पुलिस होटल के स्टोर रूम में पहुंची तो वहां से पुलिस ने शराब की कई सारी बोतलें भी बरामद कर ली। जब होटल के अंदर से शराब की बोतलें बरामद हुई तब विपक्ष पर ही सवाल उठने लगा और यह कहा जाने लगा कि विपक्ष के विधायक और नेता खुद इस कार्य में संलिप्त हैं। लेकिन यहां एक और बात थी कि होटल के अंदर से अंग्रेजी और देसी शराब की जितनी भी बोतलें बरामद की गई वह सब की सब खाली थे। शराब के कई सारे डब्बे भी बरामद किए गए, लेकिन उस डब्बे के अंदर भी कुछ मौजूद नहीं था। मतलब कि छापेमारी में पुलिस ने खाली बोतलें तो बरामद कर ली, लेकिन पुलिस के हाथ शराब नहीं लग पाई।
इधर जनता दल यूनाइटेड के नेता विपक्ष पर लगातार सवाल उठा रहे हैं कि विपक्ष के विधायक और विपक्ष के नेता खुद शराब माफियाओं के साथ मिले हुए हैं और यह लोग खुद शराब के अवैध व्यापार को बढ़ावा दे रहे हैं। जदयू के नेता यह भी सवाल उठा रहे हैं कि अगर विपक्ष को लगता है कि शराब का अवैध व्यापार चल रहा है और वह जानते हैं कि शराब का अवैध व्यापार कैसे हो रहा है और शराब कहां से मिल रही है, तो फिर विपक्ष के नेता सरकार द्वारा जारी किए गए टोल फ्री नंबर पर फोन करके इस बात की जानकारी सरकार तक क्यों नहीं पहुंचाते हैं। इधर राष्ट्रीय जनता दल के विधायक के होटल पर छापेमारी के बाद पुलिस ने इस संबंध में कुछ खास बोलने से इनकार कर दिया है। अगर आपको पिछले कुछ दिनों का समय याद हो तो राजधानी पटना के कई बड़े होटलों में छापेमारी की गई और छापेमारी के दौरान कई व्यक्तियों को गिरफ्तार भी किया गया है, लेकिन किसी विधायक से जुड़े किसी होटल में शायद हाल फिलहाल की यह पहली छापेमारी है। छापेमारी को लेकर लगातार विपक्ष सवाल भी उठा रहा था, लेकिन जब विपक्ष के इस सवाल को मुख्यमंत्री के सामने मीडिया की तरफ से रखा गया तो मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर कहा कि जो भी छापेमारी राज्य में चल रही है वह चलती रहेगी और प्रशासन को इसकी इजाजत हमने खुद दी है। राष्ट्रीय जनता दल के विधायक fateh bahadur singh की जिस होटल पर छापेमारी की गई है वह रोहतास के डेहरी में स्थित है और वह एक प्रकार का आवासीय होटल है जहां लोगों के ठहरने की व्यवस्था है। इसी प्रकार के आवासीय होटलों पर पुलिस लगातार सूचना के आधार पर छापेमारी कर रही है। फिलहाल कहा जा रहा है कि पुलिस खाली बोतलों के आधार पर पूछताछ कर रही है और आगे पुलिस क्या कुछ कार्रवाई करती है इसके बारे में कुछ खास जानकारी तो नहीं दी गई है, लेकिन सबकी नजर इस बात पर टिकी हुई है कि आखिरकार पुलिस क्या कुछ कार्रवाई करती है या फिर इस मामले को ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। राजद विधायक fateh bahadur singh ने कहा है कि अगर खाली बोतलें मिली हैं तो उसके बारे में मुझे कुछ जानकारी नहीं है, लेकिन अगर वहां बोतल मौजूद होगी तो वह शराबबंदी होने के पहले से होगी। आगे अगर इस मामले में कुछ नई अपडेट आएगी तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देखना है तो पेज को लाइक कर लीजिए और अगर Youtube पर देखना है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हों प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।